नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास अपडेट में। मैं अभिलाष आपके साथ। आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच बेहद रोमांचक तो हुआ, लेकिन अब भारत को जीत के लिए इंतजार करना पड़ेगा मेलबर्न टेस्ट में पांचवें दिन का। जी हां, आपको बता दें कि चौथे दिन ऑस्ट्रेलिया को ऑल आउट करने की कोशिश की, विराट ने अपने सारे राइट्स यूज किए, खेल को आधा घंटा बढ़ाया भी गया, लेकिन उसके बावजूद जो है भारतीय टीम आठ ही विकेट गिरा पाई ऑस्ट्रेलिया के और दो विकेटें अभी भी ऑस्ट्रेलिया की शेष हैं। पैट कमिंस और नाथन लायन अब बल्लेबाजी कर रहे हैं, उन्होंने कोशिश की है हार को टालने की, टाल तो ले गए हैं, लेकिन अब भारत के लिए इंपॉर्टेंट है कि वो मौसम भी उन पर मेहरबान हो, क्योंकि अगर मौसम मेहरबान नहीं हुआ तो शायद भारत के लेने के देने पड़ सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस तरह से भारतीय टीम लगातार प्रदर्शन करती चली आ रही है, उससे तो लग रहा है कि बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच हम जीतेंगे, और अगर हम बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच जीतते हैं तो सत्तर साल में ये पहली बार होगा कि भारतीय टीम कई रिकॉर्ड्स बनाएगी। पहली बात तो अब तक हुए ग्यारह दौरों में हम कभी बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच Australia में नहीं जीते हैं, तो पहली बात तो ऑस्ट्रेलिया में जीतेंगे और पहले ही बॉक्सिंग डे टेस्ट की जीत की खुशी मनाएंगे। उसी के साथ बॉक्सिंग डे टेस्ट में जहां पर टीम इंडिया का प्रदर्शन जो है अभी तक बेहद खूबसूरत रहा है, बेहद शानदार रहा है, ऐसे में बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच में ज़रूरी है कि भारतीय टीम जो है वो जीते, और पहली बार ये होगा कि भारत ऑस्ट्रेलिया में लगातार दो टेस्ट मैच जीत गया हो एक सीरीज़ में, यानी कि पहला टेस्ट मैच जीता और फिर तीसरा टेस्ट मैच जीता, दो टेस्ट मैच जीत सकती है भारत और सीरीज़ भी जीतने का मौका है। सीरीज़ जीतेंगे हम सिडनी में अगर जीतते हैं तो, लेकिन कल पांचवें दिन मेलबोर्न में जीतना ज़रूरी है, तभी शायद टीम इंडिया के लिए एक राहत भरी खबर सामने आएगी। फिलहाल तो यही हम कह सकते हैं कि भारतीय टीम जिस तरह से चल रही है वो दर्शाता है कि टीम इंडिया फिलहाल तैयार है, और अगर भारत हराता है ऑस्ट्रेलिया को तो शायद यहाँ पर मेलबर्न में बहुत ज़्यादा एक हैरानी वाली बातें नहीं होगी। हालांकि ऑस्ट्रेलिया ने भी काफ़ी कोशिश की है, पैट कमिंस और नाथन लायन ने कोशिश की है हार को टालने की, और अगर हार को नहीं टाल पाए नाथन लायन तो भारत के लिए फिर मुश्किल की दिक्कत, भारत के लिए राहत होगी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के लिए मुश्किलें हैं। बहरहाल ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों से बेहतर रिकॉर्ड रहा है पैट कमिंस का। पैट कमिंस ने अर्धशतक जड़ दिया है और इकसठ रन बनाकर नाबाद खेल रहे हैं। उन्होंने ही कोशिश की है ऑस्ट्रेलिया को जो है उनकी हार टालने की। अब टेस्ट क्रिकेट है, टेस्ट क्रिकेट में कई बार टेलेंडर्स जो हैं वो परेशान करते हैं, लेकिन भारत को एक बार फिर किया है। अब देखना होगा कि किस तरह से ऑस्ट्रेलियाई टीम परेशान करती है भारत को और कितना देर तक ऑस्ट्रेलियाई टीम टिक पाती है। तो चलिए फिलहाल इस अपडेट में इतना ही, अगली अपडेट लेकर हाजिर होंगे।